अज की जो विकेंसी है यह आपको इंडियन नेवी की तरफ से आ रही है इसमें आपको 372 पोस्ट के लिए यह विकेंसी यहां पर ओट की गए पर्मानेट जॉब्स आपको होने वाली है और इसमें जेई लेवल का यहां पर आपको जॉब्स देखने के लिए मिल रहे है जिसम आप डिप्लोमा करने के बाद बीवी टे कर रखें तो भी यहां पर अप्लाई कर सकते हैं यहां पर फ्रेसर कंडियेट बिल्कुल इलिजिबल हैं और बहुत सारे ब्रांच है जैसे कि सिभील मेकनिकल इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रोनिक्स केंप्यूटर साइंस इस्ट्रुमेंटेशन कंड्रोल बहुत सारे ब्रांच है सभी के लिए यहां पर विकंसी दी गई है केमिकल वालों के लिए विकंसी है तो वीडियो को एंड तक जरूर देख देख देगा दिन से की सभी कुछ पता लगेगी और इसक लाइक नहीं किया तो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजेगा और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके बैल आकन प्रेस करके और सिलेक्ट करके रखेगा ताकि जब भी मैं वीडियो करूँ तो उसकी जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिलेगी चलिए वीडिय नेवी की तरफ से आ रही है, government of India, ministry of defense के अंदर में आता है, recruitment of civilian personnel in Indian Navy, दुजारतेस, अभी इसमें विकेंसी निकलिए, Indian Navy, civilian interest test के माध्यम से, जिसमें कि यहाँ पर recruitment of charge men, second यह विकेंसी आपको यहाँ पर रहने वाली है, जिसका notification यहाँ पर दियागा, एक दुजारतेस यह है, जरूर से आप इसमें try किजेगा, apply किजेगा, इसमें permanent jobs आपको होने वाली है, इसमें बहुत सारे यहाँ पर post है, सभी को मैं आपको बारी बारी से करके बताऊंगा, इसमें online application invite किया गया है, सभी कुछ मैं आपको एक एक करके बता रहा हूँ, यहाँ पर जो post का details मैं आपक इसको आप कर सकते हैं, और यहाँ पर central service group B का यह non-gagitated post है, level 6 की salary मिलने वाली है, 35,400 से लेकर के 1,12,400 के बीच में, और यह J level का आपको यहाँ पर jobs देखने के लिए मिल रहा है, level 6 की यहाँ पर आपको देख रहे है, salary मिलने वाली है, और यहाँ पर जो qualification है, वह भी यहाँ पर आपको equivalent यहाँ पर J का रखा गया है, इसमें total post की बात करें, तो यहाँ पर मैं आपको दिखा दू, तो देख सकते हैं 372 post के लिए total vacancy यहाँ पर out की गई है, और इसमें freezer candidate बिलकुल eligible हैं, अपलाई कर सकते हैं, चलिए यहाँ यहाँ पर बहुत सारे post हैं, जिसमें की य electrical feature का यहाँ पर vacancy है, जिसमें की यहाँ पर degree in science with physics और chemistry में कर रखे हैं, तो यहाँ पर apply कर पाएंगे, और में करके हैं कि अगर आप diploma कर रखे हैं, electrical engineering में तो भी यहाँ पर apply कर सकते हैं, और इसमें total vacancy की बात करें, तो 42 vacancy यहाँ पर out की गई है, next vacancy की बात करते हैं तो यह university और में करके हैं, कि अगर आप diploma कर रखे हैं, electronics, electronics and instrumentation, electronics and communication, electronics and telecommunication, या instrumentation and control engineering में तो यहाँ पर आप apply कर पाएंगे, यह सभी branch यह allied branch यहाँ पर दिये गए, जो कि electronics का combination है या instrumentation का combination है, यहाँ सा आप जरूर से अगर आप किये होंगे, तो यह post में apply कर सकते हैं, उसकी बात भ degree अगर आप science, physics या chemistry से कर रखे हैं, तो यहाँ पर apply कर पाएंगे, non-technical field में, या अगर आप लोग diploma in electronics, electronics and instrumentation, engineering या instrumentation and control engineering से अगर आप कर रखे हैं, यहाँ पर apply कर पाएंगे, next जो vacancy है, इसमें सभी में लब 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 graduation आपको दिया गा, non-technical field का, और में करके diploma दिया है, mechanical engineering, तो बहुत सरे जो comment आ रहे थे कि mechanical वालों के लिए vacancy नहीं आती है, तो अभी जो भी candidate mechanical वाले हैं, इसमें apply कर सकते हैं, और इसमें leading branch जो भी है, लब लब सभी branch के लिए vacancy यहाँ पर दी गई है, और आपका कौन सा branch है, comment section में दिरूर से बताएगा, कौन बराश से आप बीटे की है, या कौन से trade से idea की है, ताकि आने वाले जो vacancies होंगी, आपसे relevant आपको देखने के लिए मिलेगे, और चैनल को subscribe करके रखोगे, तब आपको पता लगेगी कि कब कौन vacancy आती है, यहाँ पर देख सकते हैं, डिप्लोमा in mechanical engineering से अगर आप कर रखें, तो अगर आप आप इसमें भी कर रखें, तो भी यहाँ पर अपलाइ कर सकते हैं, एक्ट बात करें तो यहां पर आपको डिप्लोमा in mechanical engineering से कर रखें, तो अपलाइ कर पाएंगे, डिप्लोमा in dress making या germate या fabrication technology से कर रखें तो भी अपलाइ कर पाएंगे, उसके बाद फिर से डिप्लोमा in mechanical engineering इसके बाद बात करें तो इहां पर आपको diploma in paint technology या chemical engineering इसके लिए भी बहुत कम vacancy आते हैं तो जो भी Chemical engineering से related comment किये थे और लोग अभी इसमें अपलाइ कर सकते हैं chemical वालों को यहां पर vacancy है उसके बाद यहां पर diplomat civil engineering तो अगर आपको civil engineering से diploma कर रखें तो लिए वेकंसी है आप यहां पर भी अप्लाइ कर सकते हैं उसके बाद यहां पर सबसे लास्ट में पीपी और सी में है प्लाइब प्रोडक्शन प्लानिंग एंड कंट्रोल ग्रूप में जिसमें की डिप्लोमा इन इंजिनेरिग इन एप्रोप्रेट डिसिप्लीन एज मिंसन एजर सीरियल लमर वन तो एबी तो यहां पर आपको जो भी इसे हैं जो डिप्लोमा एप्रोपिट ब्रांश से कर रहा है जैसे कि सिविल इंजिनेरिग में तो यहां पर अपलाए कर सकते हैं यह सभी ब्रांशे हैं सभी के लिए मिला करकर यहां पर टोटल पोश्ट 302 यह पोश्ट पे आपको permanent jobs यहां पर होने वाली है और अलग अलग category में यहां पर DAVID बात करते हैं age limit क्या रहने वाली है तो यहां पर जो एज है crucial date के अनुसार से आपका जो एज है 18 से 25 के बीच बीच में आपका date होना चाहिए और date से बिलोंग करते होंगे तो फ़ाइब यहां पर आपको रिलक्सेशन मिल जागा G और मैंकर के दिया है कि यहां इंजिनर्डिंग से होना चाहिए रिलेवन्ट डिसिप्लीन में लेकिन नोट में करके यहां पर लिखा गए है कि the applicants with higher qualification may also consider तो जो यहां पर higher qualification वाले हैं जैसी कि बीटेख है और भी apply कर सकते हैं लेकिन यहां पर लिखा है कि provided that they are possession of one of the requisite essential qualification as mentioned above as per the decision of the competent authority दो यह जो है आपको सफस्फ में कर दिया गाया कि आपको यह दोने में से कोई होना चाहिए यहां तो अगर आप graduation कर रखें उसके बाद आप b beat次ure 그럼 apply खर सकते हैं or यह अगर आप diploma कर रखें उसके बाद b bだけ कर रखें तो apply कर सकते हैं यह दोनों में 23 से सुबह 10 बुजे से start होगा और इसकी जो closing date है 29 of May 23 इसका last date है तो इस date की बीच में आप इसको apply कर सकते हैं General instructions में यहाँ पर आप पर सकते हैं इसमें साफ साफ लिखा है Candidate must be citizen of India तो आप कहीं से भी belong करते हैं All India से जरूर से आप इसमें eligible हैं apply कर सकते हैं किसी भी state से बीलों करते हैं जरूर से eligible हैं apply कर सकते हैं अब बात करते हैं कि इसको कैसे apply करना है How to apply तो मैं आपको वीडियो के description में link दे दूँगा अभी इसका link वेसे activate नहीं हुआ कब से apply होगा तो यह 15 मही 2023 से 10 बज़े से start होगा और इसकी last date 29 मही 2023 रहने वाली है तो आप Indian join indiannavy.gov.in इसके official website पर visit करके आप लोग यहां पर join navy पर click करके where to join civilian उसके बाद चार्जमान की vacancy आपको यहां पर दिखी जागी तो वहां पर आप click करके इसको apply कर सकते हैं अब बत करते हैं application fee आपको कितने pay करने होगे तो application fee यहां पर लिखा है 278 रुपए आपको application fee यहां पर pay करने होगे जिसका mode of payment जो है आपको online debit card, credit card, net banking के मादम से आपको pay करना होगा और examinations जो है यहां पर all women candidate को SCST, PILODY और EX servicemen candidate को यहां पर छूट रखा गया तो इन लोगों को कोई भी application fee यहां पर pay करने की जरूरत नहीं पड़ेगे अब बात करते हैं examination cities की कि आपका examination है कहां कहां पर conduct होगा तो यहां पर यह सभी cities यहां पर दिये गए यह सभी state का नाम है और यह यहां पर इस state में कौन से cities में होगा उसका नाम दिया गया तो आप इसको वीडियो को post करके इसको देख लिजेगा कि आपका state इसमें है की नहीं और आपके state में किस city में आपका examination conduct होने वाली है इसमें mode of selection की बात करें तो आपका इसमें as creating test होगा जिसमें कि आपका यहां पर subject wise questions होगे maximum questions यहां पर total five अलग-अलग subject से questions रहेंगे जिसमें general intelligence and reasoning से 10 questions, numerical aptitude से 10 questions, general English से 10 questions general awareness से 20 questions और जो भी आपका subject होगा discipline होगा उससे 50 questions यहां पर पूछे जाएंगे इसके लिए यहां पर indicative syllabus भी दिया गया for examination तो जो भी आपका branch हो या भी domain हो उसके अनुसार से आप देख सकते हैं और यहां से आप preparation कर सकते हैं तो आप आप इसको समझे होंगे जो भी मैंने information था मैंने आपको बता दिया फिर भी अगर आपके मन में को confusion dot query रागया गया तो नीचे comment करके पूछ सकते हैं मैं जरूर से आपका reply देने की पूरी कोसिस करूँगा मिलता है next वीडियो में तब तक के लिए सुक्रिया और thank you वीडियो को जरूर से like share subscribe कर दीजिएगा और comment section में जो भी आपका branch हो किस branch से आप diploma की हैं किस branch से बीबीटे की हैं कौन से ट्रेट से idea की है comment section में जरूर से बताइएगा ताकि आने वाले जो vacancies होगे आप वीडियो होगे आप से relevant आपको देखने के लिए मिलेगी